Hello students, आज हम लोग बात करते हैं कि जो integer डेटा टाइप होता है और float डेटा टाइप होता है तो उनमें conversion की। तो today we will discuss about integer and float conversion in a C program, कि इसको क्यों करते हैं, ये क्यों ज़रूरी होता है, ठीक है। अगर इसको हम नहीं करेंगे तो क्या एरर आ सकती है हमारे प्रोग्राम में, ये सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करते हैं। तो today we will discuss integer and float conversion, ठीक है। इसमें देखिए क्या होता है कि अगर आपको एक इफ़ेक्टिव सी प्रोग्राम बनाना है, बढ़िया प्रोग्राम, ठीक है, तो ये ज़रूरी होता है कि आपको वो रूल्स पता हो, ठीक है। It is necessary to understand the rules that are used for the implicit conversion of floating point and integer values in C. मतलब फ्लोटिंग नंबर को फ्लोटिंग टाइप नंबर जो है और integer integer टाइप जो नंबर है या डेटा है, उनका आपस में इम्प्लिसिट conversion कैसे होता है, implicit conversion, ये रूल्स आपको पता होना चाहिए, तब आपका जो सी प्रोग्राम है वो इफेक्टिव बनेगा, अच्छा बनेगा, एरर नहीं आएगी और उससे क्या होगा कि किसी तरह परफेक्ट आपको जो डिज़ायर्ड जिस टास्क को अचीव करने के लिए आपने प्रोग्राम डिज़ाइन किया है वो आपका टास्क परफेक्टली अचीव हो जाएगा। तो ये the rules for implicit conversion of floating point data and integer data, ये आपको पता होना चाहिए। अब इसको हम लोग वन बाई वन डिस्कस करते हैं कि देखिए पहला रूल क्या होता है कि an arithmetic operation between an integer and integer always yields an integer result, ठीक है। मतलब अगर आप integer टाइप डाटा और उसके बीच उसमें और कोई भी आप अर्थमेटिक ऑपरेशन दो integer टाइप डाटा के बीच में करेंगे, कोई भी अर्थमेटिक ऑपरेशन, यहाँ पे आप लिखिए कोई भी अर्थमेटिक ऑपरेशन, ऐसे समझने के लिए लिख दीजिए, तो अगर दोनों डेटा टाइप integer हैं तो जो रिजल्ट आएगा वो भी integer आएगा। आप चाहे प्लस कीजिए, माइनस कीजिए, मल्टीप्लाई कीजिए, डिवाइड कीजिए, क्लियर, तो वो integer आएगा, ठीक। सेकंड क्या है कि हमेशा वो मतलब integer हमेशा आएगा, ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक। सेकंड क्या है कि an operation between a real and real always yields an real result. अगर यही काम दो रियल के बीच में किया जाए, मान लीजिए ये हमने कहा कि कोई अर्थमेटिक ऑपरेशन है, ये हम आपको समझाने के लिए बना रहे हैं, दो रियल डाटे का बीच, तो रिजल्ट क्या आएगा, रियल टाइप ही आएगा, ठीक, ये हो गया। तीसरा क्या है कि an operation between an integer and real always give a real result. मतलब एक डाटा टाइप तो integer है और ये आपका अर्थमेटिक ऑपरेशन हो गया, अर्थमेटिक ऑपरेशन, कौन सा ऑपरेशन है हम नाम नहीं दे रहे हैं, कोई भी अर्थमेटिक ऑपरेशन हो गया। और दूसरा डेटा टाइप क्या है, रियल है, तो इनका रिजल्ट हमेशा रियल आएगा। ठीक, तो ये जो तीनों चीज़ें हैं ये आप ध्यान रखिएगा। एक्चुअली इसमें थर्ड वाले ऑपरेशन में होता क्या है कि ये जो Integer टाइप है ना, ये भी पहले इसको प्रमोट किया जाता है या चेंज कर दिया जाता है, हो जाता है ऑटोमेटिकली किसमें, रियल में। और फिर जब रियल और रियल में ऑपरेशन होता है तो ये सेकेंड वाला रूल काम करता है, तो आपको रिजल्ट भी रियल टाइप ही मिलता है। ठीक है, अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जैसे हम कुछ एग्जाम्पल से आपको बताएं तो सपोज कीजिए हमने कहा कि आपसे से फाइव है और टू है, फाइव भी Integer है टू भी Integer, तो फाइव को हम दो से डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट देखिए ये भी Integer है Integer है ना, तो वैसे हम लोग नॉर्मल मेथड से क्या होगा, पाँच बटे दो करेंगे आप कहेंगे सर टू पॉइंट फाइव आ गया। लेकिन सी में क्या होगा कि यहाँ पे जैसे आप लिख लीजिए ऑपरेशन, तो आपको ज़्यादा आसानी रहेगी समझने में, ऑपरेशन, और यहाँ लिखिए कि उसका रिजल्ट क्या आएगा। तो आप करेंगे तो टू पॉइंट फाइव का जो Integer पार्ट है ना, केवल रिजल्ट में वो आएगा, टू आएगा, क्योंकि ये दोनों Integer हैं। अब आपने क्या किया, एक को रियल कर दिया, आपने कहा sir five point zero by two, अब ये रियल हो गया तो बाय डिफ़ॉल्ट इसको भी रियल बनाएगा तो टू पॉइंट ज़ीरो मानेगा और तब आपको आंसर में टू पॉइंट फाइव देगा। यही बारीक चीज़ें हैं जो प्रोग्रामिंग में दिक्कत करती हैं। तो ये सब चीज़ें जब आप थ्योरी, अभी क्या है आज के समय में कि कोई दस दिन में सी पढ़ा दे रहा है, कोई दस घंटे में पढ़ा दे रहा है, कोई कहता है वो क्या वन शॉट में पढ़ा देंगे आपको, कोई कहता है टू शॉट में पढ़ा देंगे। वो पढ़ा तो, अरे पढ़ाने वाला तो पढ़ा ही देगा, डिपेंड करता है जो स्टूडेंट है, जो लर्नर है, जो बिगनर है, वो कितना ग्रैब कर पा रहा है, ठीक है ना। तो टीचिंग मेथोडोलॉजी वो बेस्ट होती है जिसको लर्नर अप्रिशिएट करे कि हाँ भाई हमें बेसिक्स एकदम जीरो से हमें समझ में आ गया और पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, पूरा बेस हमारा बन गया, ठीक। तो इसलिए हार्ड एंड फास्ट और फटाफट और कोई कैप्सूल कोर्स वो नहीं है पढ़ाई। चलिए, तो ये हो गया फाइव पॉइंट ज़ीरो को जब आप करेंगे तो एक रियल हुआ एक Integer हुआ, ये भी टू पॉइंट ज़ीरो रियल हो जाएगा और रिजल्ट आपको ये मिलेगा। अब आप नेक्स्ट आ जाइए, आपने कहा सर अच्छा फाइव को हम डिवाइड करें टू पॉइंट ज़ीरो से, तब भी वही चीज़ होगी क्या, ये रियल है ये Integer है, तो इसको भी वो क्या करेगा फाइव पॉइंट ज़ीरो मानेगा, तो ये भी रियल और ये भी रियल, तो रिजल्ट आ जाएगा फिर से आपका टू पॉइंट फाइव। यही सब बारीक चीज़ें ध्यान रखने वाली हैं, ठीक। अच्छा, अब इसके बाद नेक्स्ट मान लीजिए आपने कहा sir two divided by five हम करें तो, तो देखिए ये Integer है ये Integer है, तो आप दो को डिवाइड करेंगे पाँच से तो पॉइंट लगा के ज़ीरो पॉइंट फोर आएगा ना। तो चूंकि रिजल्ट Integer आना है तो Integer पार्ट क्या है, ज़ीरो, ठीक है, तो वो यहाँ पे रिजल्ट दे देगा ज़ीरो। फिर आपने क्या किया, इसको आपने रियल कर दिया, अब वो पूरा रिजल्ट देगा, इसको भी रियल मान के आंसर में देगा आपको ज़ीरो पॉइंट फोर। आपने इसको Integer रहने दिया, इसको रियल कर दिया, तब भी आपको ज़ीरो पॉइंट फोर। ठीक, और अगर दोनों रियल हैं तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तब तो आपको ज़ीरो पॉइंट फोर मिलना ही है। इसका मतलब मेन यही हुआ कि अगर दोनों Integer हैं तो रिजल्ट Integer ही मिलेगा, दोनों रियल हैं तो रिजल्ट रियल मिलेगा। और अगर इनमें से कोई भी एक, अगर एक Integer है दूसरा रियल है, तो इसको भी वो प्रमोट करके रियल बना देगा और रिजल्ट रियल आएगा। या अगर हमने कहा ये रियल है और ये Integer है तो इसको प्रमोट करके रियल बना देगा और रिजल्ट रियल आएगा। बस यही बेसिक चीज़ जो काम की चीज़ है वो आपको बतानी थी। अब आप आ जाइए नेक्स्ट टॉपिक के। आज के नेक्स्ट टॉपिक क्या है, type conversion in assignments. ठीक है, इसको आप चाहे तो नोट करिए टॉपिक को, type conversion in assignment. जो असाइनमेंट ऑपरेटर अभी पढ़ाया था आपको, आ, कई बार आ चुका है, कल वाले वीडियो लेक्चर बताया था आपको कि जो इक्वल टू साइन होता है हम लोग का नॉर्मल मैथमेटिक्स में, उसको सी में असाइनमेंट ऑपरेटर बोलते हैं। ठीक, अब इसमें क्या होता है कि type conversion की जहाँ तक हम बात करते हैं कि टाइप कैसे कन्वर्ट होता है अगर हम असाइनमेंट ऑपरेशन कर रहे हैं, तो इसमें क्या होता है कि अक्सर ये होता है, it so happen that the type of the expression on right hand side and the type of the variable on the left hand side of an assignment operator may not be the same. ठीक, in such a case the value of the expression is promoted or demoted depending on the type of the variable on left hand side. देखिए ये क्या कहना चाह रहा है, आप इस ये ये कह रहा है, अब हम लोगों ने जो प्रोग्राम डिस्कस किया हुआ है ऑलरेडी, जो स्टूडेंट्स नए हैं या पीछे से नहीं देख रहे हैं प्लीज़ वो प्रोग्राम को देख लीजिए, थंबनेल उसका देखिए मैं आई बटन में डाल दूंगा आपके वो प्रोग्राम। तो उसमें हमने क्या किया था, हमने ये किया था कि ग्रॉस सैलरी कैलकुलेट की थी, basic salary plus D A plus H R A, ऐसे किया था ना। अब इसमें क्या था केस कि ये क्या है, ये हमने डिक्लेयर किया था फ्लोट टाइप, मतलब रियल था, और ये Integer था, ये रियल था और ये रियल था। ठीक, जब इस तरह की स्थिति होगी तो in such a case the value of the expression is promoted और demoted depending on the type of the variable on left hand side of assignment operator. तो यहाँ से जो भी रिजल्ट आएगा जो भी रिजल्ट आएगा उसको या तो हम प्रमोट करते हैं या तो हम डिमोट करते हैं, ताकि डेटा टाइप हमारा ये आ जाए। क्लियर? मतलब क्या हुआ, से फॉर एग्जांपल आप ऐसे समझिए, मैं यहीं पे एग्जांपल ले रहा हूँ, कुछ स्टूडेंट्स ने ये वाला प्रोग्राम नहीं देखा होगा तो कंफ्यूज हो जाएंगे, मैं एक अलग से एग्जांपल ले ले रहा हूँ। मान लीजिए हमने डिक्लेयर किया Integer आई, ये डिक्लेयर कर दिया, और दूसरा वेरिएबल हमने लिया फ्लोट बी, ठीक है। अब आई को हमने क्या कहा, थ्री पॉइंट फाइव दे दिया, और बी को क्या दिया हमने, थर्टी। तो अब जानते हैं क्या होगा कि ये जो पहला इस इस असाइनमेंट में देखिए, आपने आई को आप दे क्या रहे हैं थ्री पॉइंट फाइव, और आई को डिक्लेयर आपने क्या किया है, Integer. तो जानते हैं आई में क्या आएगा, केवल तीन आएगा, ठीक है। और केवल तीन आएगा तो भी गलत हो जाएगा। तो इसका मतलब ये अगर आपका रियल टाइप है और ये Integer टाइप है, इसका मतलब ये इसमें स्टोर नहीं हो सकता है। It can not be stored in I since it is an integer. In such a case the float is demoted to an integer and then its value is stored. तब ऐसे केस में क्या होता है कि ये जो float है ये क्या है, ये float नंबर है ना, रियल नंबर है, इसको डिमोट करते हैं, कम करते हैं Integer पे, तो Integer कितना रह जाएगा, केवल थ्री, और तब जाके ये आई में स्टोर होगा। क्लियर? अब आ जाइए आप यहाँ पे बी वाले में, बी को आपने क्या डिक्लेयर किया है, float, और आप दे क्या रहे हैं, Integer. अब क्या होगा, ये जो Integer ये जो Integer डाटा टाइप है ये प्रमोट होगा किसमें, float में। तो बी में क्या स्टोर होगा, बी में स्टोर होगा थर्टी पॉइंट ज़ीरो बस। तो वही वो कह रहा है कि अगर असाइनमेंट ऑपरेटर के लेफ्ट हैंड साइड जो डेटा टाइप है और राइट हैंड जो भी एक्सप्रेशन है उसका जो रिजल्ट आ रहा है, जो भी डेटा टाइप, तो depending upon this result this data type either can be promoted और डिमोटेड, तब जाके वैल्यू स्टोर होगी। क्लियर? I hope ये क्लियर हो गया हो। कुछ कंफ्यूजन होगा तो आप मेंशन करिएगा हमें कमेंट लाइन में, तो उसको दोबारा से एक्सप्लेन कर देंगे। वैसे इतनी टफ चीज़ नहीं है, ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो यही यही बेसिक चीज़ें हैं जो type conversion है असाइनमेंट ऑपरेटर में, वो आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो I hope कि आपको ये कंटेंट पसंद आया होगा, काफ़ी आपके कॉन्सेप्ट, थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट मजबूत हो रहे होंगे। और अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया, बढ़िया लग रहा है, आपको लग रहा है कि हाँ कुछ काम की चीज़ सीख रहा है, तो वीडियो को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि चैनल की रीच बढ़े, ताकि और स्टूडेंट्स का भी फ़ायदा हो। और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको तुरंत मिल जाए। Thank you.